जय हिंद दोस्तों, स्वागत करते हैं आपका हमारे इस नए वीडियो में। दोस्तों आज के वीडियो में हम बात करने वाले हैं छत्तीसगढ़ पब्लिक सर्विस कमीशन के new recruitment Subedar sub inspector and platoon commander 2024 के ऑनलाइन फॉर्म को कैसे भरेंगे। आपको स्टेप बाय स्टेप एक लाइव फॉर्म फिल करके दिखाएंगे, प्रत्येक बिंदु को समझाते हुए, ताकि आपसे फॉर्म भरने में कोई भी गलती न होने पाए। दोस्तों सबसे पहले आप इसके नोटिफिकेशन को डाउनलोड करिएगा और इसे पढ़ लीजिएगा अच्छे से। जैसे ही नोटिफिकेशन में आप आएंगे तो देखेंगे यहाँ पे कई सारे कुछ अलग-अलग पद दिखाई दे रहे हैं, ठीक है, अलग-अलग विभागों के है, तो ये पुलिस विभाग का ही। और यहाँ पे कैटेगरी वाइज अपनी सीटों को भी आप देख सकते हैं कि जनरल, ई डब्ल्यू एस या सी एस टी का कितना सीट है, वो सब आपको देखने को मिल जाएगा। क्वालिफिकेशन क्या होनी चाहिए, आयु कितना होना चाहिए, सारी जानकारी आपको यहाँ देखने को मिल जाएगी। तो एक बार आप स्वयं से इसे पढ़ लीजिएगा, उसके बाद ही फॉर्म को फिल करिएगा। तो दोस्तों चलते हैं फॉर्म फिलअप प्रोसेस पे लेके। चैनल पर नए होंगे सब्सक्राइब कर लीजिएगा। अब दोस्तों अप्लाई करने के लिए आ जाइएगा ऑफिशियल वेबसाइट पे। आने के बाद यहाँ पे देखेंगे सबसे पहले आपको दिखाई देगा ऑनलाइन एप्लीकेशन, यहाँ लेटेस्ट के नीचे ऑनलाइन एप्लीकेशन के ऊपर क्लिक कर दीजिएगा। सबसे ऊपर आपको दिखाई देगा Subedar sub inspector and platoon commander, तो यहाँ पे क्लिक कर दीजिएगा। क्लिक करेंगे पेज लोडिंग लेगा आपका इस प्रकार से। अब देखिए यहाँ पे कुछ ऐसा इंटरफेस आ जाएगा। अब सबसे ऊपर देखिए एक नंबर पे दिया गया है advertisement, click here to view advertisement पे क्लिक करके इसका नोटिफिकेशन आप डाउनलोड कर सकते हैं। अब वही दोस्तों अप्लाई करने के लिए दो नंबर पर देखेंगे click here to apply online application, simple उसी पे क्लिक कर दीजिएगा। आपका फॉर्म जो है कुछ इस प्रकार से खुल के आ जाएगा। अब देखेंगे यहाँ पे अभ्यर्थी का नाम में अपना आप पूरा नाम लिखिएगा, ठीक है, इस प्रकार से अपना पूरा नाम लिखेंगे। यहाँ पे मोबाइल नंबर एंटर करेंगे, ईमेल आईडी फिल करिएगा। यहाँ पे पिता का नाम फिल करेंगे, पिता के नाम में श्री, श्रीमान आदि जैसे संबोधन शब्द नहीं लगाना है, ठीक है, तो इस टाइप से लिखिएगा। माता का नाम में भी श्रीमती नहीं लगाना है, इस प्रकार से लिख दीजिएगा यहाँ पे माता का नाम। अपनी जेंडर यहाँ से सिलेक्ट कर लीजिएगा अपने अकॉर्डिंग। उसके बाद देखेंगे यहाँ पे जन्मतिथि है, जन्मतिथि कैलेंडर के माध्यम से चूज़ करेंगे। यहाँ से आप ईयर को चूज़ कर लेंगे, ठीक है, इस प्रकार से, और मंथ को, और यहाँ से डेट को चूज़ कर लीजिएगा। यहाँ देखिए पहचान दस्तावेज का प्रकार, तो इनमें से जो भी आपके पास आईडी होगी, passport, PAN card, Aadhaar card, voter ID, जो भी आईडी होगा उसको सिलेक्ट कीजिएगा। जैसे मेरे पास वोटर आईडी है तो मैं उसको सिलेक्ट कर रहा हूँ। आप अपने अकॉर्डिंग यहाँ पे आईडी सिलेक्ट कीजिएगा। यहाँ पे पहचान पत्र संख्या को फिल कर दीजिएगा। उसके बाद यहाँ देखेंगे जनरेट ओटीपी के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। ओटीपी पे क्लिक करते ही आपके मोबाइल नंबर और ईमेल आईडी पे ओटीपी जाएगा। तो यहाँ जो मोबाइल नंबर पे गया है, मोबाइल नंबर वाले कॉलम में भरिएगा ओटीपी, और ईमेल का ईमेल वाले कॉलम में फिल करिएगा ओटीपी और सबमिट कर दीजिएगा।
सबमिट करते ही दोस्तों नीचे देखेंगे यहाँ आपको लाइव फ़ोटो अपलोड करना पड़ेगा। लाइव फ़ोटो का ऑप्शन मिल जाएगा। तो यहाँ कैप्चर फ़ोटो पे क्लिक करेंगे तो आपके मोबाइल नंबर पे एक लिंक जाएगा मैसेज में। उस मैसेज में जो लिंक होगा उस पर क्लिक करके आपको लाइव फ़ोटो अपलोड करना है। कैसे करना है चलिए मैं आपको लाइव दिखाता हूँ। इस पर क्लिक कर देंगे।
दोस्तों देखिए यहाँ पे आप मेरे मोबाइल पे आया है लिंक, तो यहाँ लिंक के ऑप्शन पे क्लिक कर दीजिएगा। लिंक पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपका कैमरा जो है ओपन हो जाएगा। अब अपना लाइव फ़ोटो आप खींचेंगे।
अब दोस्तों यहाँ देखेंगे ओपन कैमरा के ऑप्शन पे क्लिक कर देंगे आप तो आपका कैमरा देखिए अलाउ कर दीजिएगा। अलाउ करेंगे, यहाँ से देखिए आपका इस प्रकार से आ जाएगा फ़ोटो। ठीक है, तो आप फ़ोटो को जो है यहाँ से कैप्चर पे क्लिक करेंगे तो कैप्चर हो जाएगा। दोस्तों ध्यान दीजिएगा, जैसे कि मेरे जो बैकग्राउंड है पीछे आपको कुछ बैकग्राउंड दिख रहा होगा, बैकग्राउंड आपका साफ़ होना चाहिए, सफ़ेद होना चाहिए। ठीक है, यहाँ कैप्चर पे क्लिक करेंगे। दोस्तों मैं ये ये जो मैं फॉर्म भर रहा हूँ ये इसी डेमो पे भर रहा हूँ, रियल में नहीं भर रहा हूँ इस फॉर्म को। तो आप लोग अच्छा फ़ोटो अपलोड करिएगा, पीछे का बैकग्राउंड साफ़ हो, आपका चेहरा साफ दिखना चाहिए। ठीक है, मैं इसी प्रकार से अपलोड इसे कर दे रहा हूँ। उसके बाद दोस्तों यहाँ वेरीफाई एंड अपलोड के ऑप्शन पे क्लिक कर दीजिएगा। यहाँ देखेंगे फ़ोटो अपलोड सक्सेसफुली। अब यहाँ पे आपको अपना ईमेल आईडी फिल करके, पासवर्ड फिल करके यहाँ पे लॉगिन करना पड़ेगा। I am not robot पे इसे चेक बॉक्स पे टिक कर दीजिएगा और लॉगिन कर दीजिएगा।
यहाँ देखिए इस प्रकार से फ़ोटो आपका दिखाई देगा। अब नीचे आपको यहाँ पे हस्ताक्षर अपलोड करना पड़ेगा। ये सफ़ेद पेपर पे आपको काले पेन से जो है बाल पॉइंट पेन से हस्ताक्षर करेंगे। अधिकतम साइज इसका सौ के बी के नीचे का रहेगा। ठीक है, तो अपलोड करने के लिए यहाँ हस्ताक्षर अपलोड करें के ऑप्शन पे क्लिक कर दीजिएगा। हस्ताक्षर अपलोड करके ऑप्शन पे क्लिक करेंगे तो ऐसा आएगा। यहाँ पे क्लिक here दिया गया है, सिंपल इस पर क्लिक करेंगे। अब जहाँ कहीं भी आपका हस्ताक्षर होगा उसे ले लीजिएगा और यहाँ इस प्रकार से अपलोड हो जाएगा। हस्ताक्षर अपलोड करने के बाद यहाँ देखेंगे सेव बटन दिखेगा, सेव बटन पे क्लिक करेंगे, ये आपका सेव हो जाएगा। अब आपके सामने ऐसा इंटरफेस आ जाएगा। अब देखेंगे यहाँ पे दिया गया है आपको सीजी पुलिस सूबेदार सब इंस्पेक्टर। तो अप्लाई करने के लिए यहाँ देखिए अप्लाई बटन दिखेगा, अप्लाई बटन पे क्लिक कर दीजिएगा। स्टार्ट डेट और एंड डेट भी आपको उसी में दिखाई देगा। तो अप्लाई वाले बटन पे क्लिक करेंगे, आपका पेज लोडिंग लेगा। अब देखिए कुछ ऐसा इंटरफेस आ जाएगा। अब क्राइटेरिया में यहाँ पे इंडियन को सिलेक्ट कर लीजिएगा। क्या उम्मीदवार छत्तीसगढ़ का स्थायी निवासी है, तो यहाँ पे यस में जवाब देंगे। यहाँ पे नो का ऑप्शन नहीं है, यानी कि जो अन्य प्रदेश के लोग हैं वो नहीं भर सकते। यहाँ देखिए मैं नो सर्च कर रहा हूँ, लेकिन नो यहाँ पे नहीं आया, यानी कि यहाँ पे यस करना है सिर्फ। तो ये जो भर्ती है ये सिर्फ छत्तीसगढ़ के जो स्थानीय निवासी हैं उन्हीं के लिए है, ठीक है, बाहरी प्रदेश वालों के लिए नहीं है। यहाँ देखेंगे, अब यहाँ पे अपने अकॉर्डिंग जवाब दीजिएगा। तो इसके बाद देखिए क्या उम्मीदवार छत्तीसगढ़ का मूल निवासी है, तो यहाँ पे यस और नो में जवाब देना होगा।
अब देखिए मूल निवास प्रमाण पत्र में दर्शित जिले का नाम, तो आपका जो ज़िला होगा अपने ज़िले को यहाँ से सेलेक्ट कर लीजिएगा, ठीक है, सभी ज़िले मिल जाएंगे। उसके बाद स्थानीयता, तो यहाँ पे क्लिक करेंगे, रूरल ग्रामीण क्षेत्र से आते हैं, अर्बन या शहरी क्षेत्र से, तो अपने अकॉर्डिंग चूज़ करेंगे। क्या आप दिव्यांग व्यक्ति हैं तो यस नो में जवाब देंगे। क्या अभ्यर्थी की सेवा के अवधि दौरान सेवा समाप्त की गई है तो यस नो में जवाब देना है। अब ऊपर नीचे देखेंगे, यहाँ आपका जानकारी शो करेगा, नाम वगैरह, mobile number, email ID. Scroll करके नीचे बढ़िएगा। अब देखिए यहाँ पे पूछा है जन्म तिथि के प्रमाण के रूप में आपके द्वारा प्रस्तुत किया जाने वाला दस्तावेज, तो यहाँ पे हाई स्कूल का मार्कशीट को सिलेक्ट कर लीजिएगा या तो कक्षा बारह का, तो हाई स्कूल सेलेक्ट कर लीजिएगा। उसके बाद यहाँ पे हाई स्कूल का जो रोल नंबर होगा, रोल नंबर को यहाँ पे फिल कर दीजिएगा। अब यहाँ पे अपने धर्म को सिलेक्ट कर लीजिएगा, जो भी आपका धर्म होगा, ठीक है। यहाँ पे वैवाहिक स्थिति में यस नो में जवाब देना होगा आपको, तो यहाँ पे यस नो में जवाब देंगे। अब देखिए कैटेगरी आपका क्या है, जनरल हैं आप, E W S, S C, S T, O B C जो होंगे उसको सिलेक्ट करेंगे। ई डब्ल्यू एस का ऑप्शन नहीं है इसमें, ठीक है। अब देखिए क्या आप भूतपूर्व सैनिक हैं तो यस नो में जवाब देंगे। अदर डिटेल देखिए यहाँ पे दिया गया है, क्या आप छत्तीसगढ़ के इस शासकीय कर्मचारी हैं या वर्तमान में छत्तीसगढ़ राज्य में किसी बोर्ड निगम में कार्यरत हैं, तो यहाँ पे यस नो में जवाब देंगे। अब देखिए ये सब अगर आपके ऊपर लागू होगा तो यस नो में जवाब दीजिएगा, ठीक है। इन सबको पढ़ लीजिएगा, ये सब दिया गया है। क्या अभ्यर्थी को कभी छत्तीसगढ़ शासन द्वारा अंतर्जातीय विवाह प्रोत्साहन के अंतर्गत पुरस्कृत किया गया है, आयु सीमा में छूट छूट के लिए पात्र साथी हैं, तो यहाँ पे यस और नो में जवाब देंगे। तो ये सब पढ़ लीजिएगा, अगर आपके ऊपर लागू होता होगा, कोई आपको यहाँ पे पुरस्कार मिला होगा तो यस नो में जवाब देंगे। क्या आपको कभी किसी आपराधिक मामले में दोषी करार दिया गया है तो यस नो में जवाब देना है, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे सेव एंड नेक्स्ट करके आगे बढ़ जाइएगा। सेव एंड नेक्स्ट करेंगे, पेज लोडिंग लेगा। अब देखिए आप एड्रेस डिटेल के ऑप्शन पे आ जाएंगे तो स्थायी पता में अपने पूरा पता फिल करिएगा। मैं जैसे छत्तीसगढ़ का निवासी नहीं हूँ, ये फॉर्म बस मैं एक डेमो तौर पे भर रहा हूँ आपको समझाने के लिए, तो मैं ऐसे ही कोई भी गांव का नाम लिख दे रहा हूँ, आप अपना सही सही यहाँ पे अपना एड्रेस लिख दीजिएगा, ठीक है, विलेज का नाम, पोस्ट का नाम। उसके बाद यहाँ से देखिए राज्य का ऑप्शन है, राज्य सेलेक्ट कर लीजिएगा, ज़िले को यहाँ से क्लिक करके सेलेक्ट कर लीजिएगा। उसके बाद अपना पिन कोड एंटर कर दीजिएगा, जो भी पिन कोड होगा। निकटतम पुलिस थाना आपका क्या है, थाने का नाम यहाँ पे लिख दीजिएगा। ऊपर का पता आपका परमानेंट होगा तो यहाँ चेक बॉक्स पे टिक करेंगे तो नीचे ऑटोमेटिक फिल हो जाएगा। यहाँ से सेव एंड नेक्स्ट करके आगे बढ़िएगा। सेव एंड नेक्स्ट करेंगे, क्वालिफिकेशन डिटेल के ऑप्शन पे आ जाएंगे, योग्यता का प्रकार सेलेक्ट के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। सबसे पहले आपको कक्षा बारह की जानकारी देना है तो कक्षा बारह सेलेक्ट करेंगे। बोर्ड विश्वविद्यालय किस बोर्ड से है कक्षा बारह पास किए हैं उस बोर्ड का नाम यहाँ पे लिख दीजिएगा। संस्थान का नाम यहाँ पे पूछेगा आपसे तो यहाँ पे संस्थान का नाम लिख दीजिएगा, जिस भी संस्थान से पास किए होंगे।
ठीक है, इस टाइप से लिख दीजिएगा। उसके बाद उत्तीर्ण वर्ष आपका क्या है, किस सन में पास किए हैं कक्षा बारह को, सेलेक्ट के ऑप्शन पे क्लिक करके यहाँ से आप सेलेक्ट कर सकते हैं किस सन में पास किए हैं। यहाँ पास ही रहेगा। अंकों का प्रकार, अगर आपका मार्क्स सिस्टम है या ग्रेड है तो अपने अकॉर्डिंग चूज़ करेंगे। जैसे मार्क्स चूज़ करते हैं तो कुल अंक में पूरा अंक लिखेंगे, कितने पूर्णांक का था, और प्राप्तांक में कितना नंबर आप पाए हैं आप यहाँ पे लिख देंगे। परसेंटेज आपका ऑटोमेटिक आ जाएगा लिख के। अब यहाँ पे ऐड बटन पे क्लिक करेंगे तो ये आपका ऐड हो जाएगा कक्षा बारह की जानकारी। देखिए इस प्रकार से मैं आपको दिखा देता हूँ। कक्षा बारह की जानकारी देखिए इस टाइप से आपका सेव हो जाएगा। ठीक है, अब वही सेम प्रोसेस से आप यहाँ पे आएंगे, फिर यहाँ से ग्रेजुएशन को सिलेक्ट करना होगा आपको। सिलेक्ट ऑप्शन पे क्लिक करेंगे, बैचलर डिग्री एनी डिसिप्लिन को चूज़ कर सकते हैं। अगर मान लीजिए आप यहाँ पे मैथ फिजिक्स केमिस्ट्री से पढ़े हैं तो इसको चूज़ करेंगे। बीसीए किए हैं या बीएससी कंप्यूटर साइंस से हैं तो इसको चूज़ करेंगे। तो अपने अकॉर्डिंग चूज़ करिए, जैसे आप बीए वगैरह किए हैं या बीकॉम वगैरह होंगे तो बैचलर डिग्री एनी स्ट्रीम को चूज़ कर लीजिएगा, एनी डिसिप्लिन को। ठीक है, उसके बाद यहाँ पे सेम प्रोसेस से विश्वविद्यालय का नाम लिखिएगा, संस्थान का नाम, उत्तीर्ण वर्ष क्या है उसको लिख दीजिएगा। ठीक है, यहाँ पे परसेंट मार्क सिस्टम क्या था आपका, कुल पूर्णांक लिख दीजिएगा, प्राप्तांक क्या था, तो सेम प्रोसेस जैसे कक्षा बारह में बताया सेम प्रोसेस से लिख दीजिएगा और ऐड कर दीजिएगा। इस टाइप से फिल कर दीजिएगा और ऐड करेंगे तो ये भी आपका ऐड हो जाएगा। अब देखिए मैं दिखा देता हूँ आपको, कक्षा यहाँ पे बैचलर डिग्री का भी जानकारी हो गया है। फिर क्लिक करेंगे, अगर पोस्ट ग्रेजुएट होंगे तो यहाँ पे देखिए सेलेक्ट करके दे सकते हैं जानकारी सेम प्रोसेस से। उसके बाद नीचे बढ़िएगा, यहाँ चेक बॉक्स पे टिक करेंगे और नेक्स्ट करके आगे बढ़ जाइएगा। नेक्स्ट करेंगे, क्या आपके पास कोई कार्य का अनुभव है, तो यहाँ पे यस नो में जवाब देना होगा। जैसे कि होमगार्ड वगैरह आप रहे हो या गवर्नमेंट या कंट्रेक्चुअल बेसिस पे, तो उसकी जानकारी देंगे यस करके, नहीं तो नो करेंगे, सेव कर दीजिएगा। उसके बाद नीचे बढ़ेंगे, यहाँ चेक बॉक्स पे टिक कर दीजिएगा और नेक्स्ट करके आगे बढ़िएगा। नेक्स्ट करेंगे, यहाँ देखिए जो आप पोस्ट अप्लाई किए हैं वो यहाँ पे शो करेगा। ठीक है, तो यहाँ पे फिर स्क्रॉल करके नीचे बढ़िएगा, क्या आप वर्तमान में छत्तीसगढ़ पुलिस विभाग में कार्यरत हैं, तो यस नो में जवाब देना होगा। और यहाँ चेक बॉक्स पे टिक करेंगे, चेक बॉक्स पे टिक करके सेव एंड नेक्स्ट करके आगे बढ़ जाइएगा। सेव एंड नेक्स्ट करेंगे, यहाँ पे देखिए अप्लीकेंट नेम में अपना नाम लिखिएगा, पूरा नाम लिख दीजिएगा और सेव एंड नेक्स्ट करके आगे बढ़िएगा। सेव एंड नेक्स्ट करेंगे, यहाँ पे देखिए आपका प्रिंट प्रीव्यू दिखाई देगा, आपकी सारी जानकारी शो करेगा, जिसको कि पढ़ते हुए ध्यानपूर्वक नीचे बढ़िएगा। स्क्रॉल करके नीचे बढ़ेंगे तो यहाँ पे देखिए आपको सेंटर चूज़ का ऑप्शन मिलेगा। तो यहाँ पे सेंटर अपना चूज़ करेंगे, जैसे कि शारीरिक मानक परीक्षण के लिए आप सेंटर चूज़ करिएगा पीएसटी के लिए। ठीक है, उसके बाद जो लिखित परीक्षा आपका होगा उसको चूज़ कर लीजिएगा, तो अपने अकॉर्डिंग यहाँ पे चूज़ कर लीजिएगा सेंटर को। उसके बाद स्क्रॉल करके नीचे बढ़ेंगे, यहाँ चेक बॉक्स मिलेगा, चेक बॉक्स पे टिक कर दीजिएगा। अब यहाँ पे देखिए पोर्टल चार्ज और जीएसटी चार्ज आपको पेमेंट करना पड़ेगा, तो पे नाउ के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे।
पे नाउ के ऑप्शन पे क्लिक करते ही यहाँ पे देखिए ऐसा पॉपअप आएगा, I agree पे क्लिक कर दीजिएगा। ठीक है, ये आपसे पूछेगा कि सब जानकारी सही है, I agree करेंगे। अब देखिए यहाँ पे आपको पेमेंट का गेटवे मिल जाएगा, कार्ड से कर सकते हैं। यहाँ सैंतालीस रुपये बीस पैसे सभी के लिए यहाँ पे है। ठीक है, तो यहाँ पे कार्ड से कर सकते हैं, यूपीआई से, नेट बैंकिंग से, जिससे आसान होगा उससे पेमेंट कर दीजिएगा। पेमेंट जब आपका सक्सेसफुल हो जाएगा तो आपको रिडायरेक्ट कर देगा प्रिंट आउट के लिए। प्रिंट आउट आप ले लेंगे, इस प्रकार से आपका फॉर्म कंप्लीट हो जाएगा। तो आशा करूँगा मेरे द्वारा दी गई जानकारी आपको अच्छी लगी होगी, समझ में आई होगी तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल पर नए होंगे सब्सक्राइब कर लीजिएगा और इसे अपने ज़रूरतमंद दोस्तों में शेयर भी कीजिएगा। तो मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद। अब आए दोस्तों, thank you for watching.